हेलो एवरीवन, आज बनाते हैं मसालेदार बैंगन भरवा। इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है, अगर आप एक बार इस तरीके से बना लिए ना तो आप हमेशा इसी तरीके से बनाना चाहेंगे और मार्केट से इस तरीके से बनाने के लिए ख़रीद कर भी लाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने बैंगन 200 ग्राम लिया है और पीछे से थोड़ा सा इसे काट कर मैं इसे चार भाग में मैं कटिंग कर लूँगी और जो ख़राब वगैरह होगा उसे निकाल देना है। तो ये बैंगन जो है वो एकदम साफ़ था, तो मैं इसे देख के अच्छे से काट लूँगी। ये देखिए, इस तरीके से इसे काटना है ताकि जब हम इसमें मसाले भरें तो अच्छे से चला जाए अंदर। ये देखिए, सभी को इसी तरीके से हम काट लेंगे। यहाँ पर मैं पानी लेके एक बार और इसे साफ़ कर लूँगी। ये देखिए, और इसे निकाल लूँगी। पानी को अच्छे से झड़ा के इसे निकाल लेना है। इसे मैंने काटने से पहले एक बार धो लिया था, लेकिन एक बार और अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। उस यहाँ पर एक पैन में मैं एक कप बेसन ले लेती हूँ और इसे अच्छे से भून लेना है। चम्मच में ये दो तीन चम्मच होगा। ये देखिए, हमें इसे भूनना है और इसे इसमें थोड़े मसाले भी डाल देने हैं। एक चम्मच हम हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच है गरम मसाला और ये है आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, सॉरी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च है। और यहाँ पर है एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। यहाँ पर मैं कम डाल रही हूँ नमक क्योंकि हमें बाद में और डालना है। यहाँ पर हम डाल देते हैं सांभर मसाला है छोटा चम्मच में एक चम्मच। और देखिए यहाँ पर एक बड़ा टेबल स्पून में सरसों का तेल डाली हूँ मैं। और इसे अच्छे से मिला लेंगे और अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद इसका कलर चेंज हो जाता है, इस टाइप का हो जाता है क्योंकि सारे मसाले डले रहते हैं। अब इसे मैं अलग से निकाल के रख लूँगी। ये देखिए, अब इसे हम बैंगन में सबको बीच में हम डाल लेंगे और अच्छे से सब तरफ लगा लेंगे इस मसाले को। ये देखिए, सब सब बैंगन में ये हम मसाले डाल चुके हैं। अब हम एक पैन में थ्री टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में इसे बनाने में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ इसे। आप चाहे तो डेली यूज़ का कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पर मैं हल्का सा इसे इसमें सेकना है, ताकि जब हम इसकी ग्रेवी बनाएं तो ये बैंगन अच्छे से पका रहे। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे ढक देती हूँ ताकि अच्छे से पक जाए। ये देखिए, और ये अच्छे से इसमें भून भी जाए। ये नॉन स्टिक पैन है, इसलिए इसमें कम तेल में भी अच्छे से भुन जाता है और चिपकता भी नहीं है। ये देखिए बहुत अच्छे से ये पक गया है और भुन भी गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए सब तरफ से बहुत अच्छे से सिका हुआ है ये। आप चाहे तो ऐसा भी खा सकते हैं, इतना टेस्टी है, अंदर से मसाले वगैरह सब हैं इसमें और सिक भी गया है। लेकिन हम इसे मसालेदार बैंगन बना रहे हैं ना, तो इसकी ग्रेवी भी बनाएंगे हम। तो यहाँ पर मैं दो टेबल स्पून ले ली हूँ सरसों का तेल और एक चम्मच डाल देती हूँ सरसों और एक चम्मच जीरा डाल देती हूँ। अब देखिए थोड़ा सा ये तड़क जाएगा, उसके बाद हम डालेंगे मिर्ची। कटी हुई मिर्ची डाल लेते हैं ग्रीन वाली, तीन चार। आपको जितना तीखा खाना है उस हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट है और प्याज है एक कटा हुआ। सबको अच्छे से मिला लेते हैं। और यहाँ पर फिर टमाटर डाल लेते हैं चार काट के और इसे अच्छे से हम मिला लेते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है ऐसी सब्ज़ी। आप एक बार टेस्ट करके, बना के टेस्ट करके ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। अब थोड़ा सा इसे ढक देते हैं क्योंकि टमाटर थोड़ा सा जल्दी पक जाएगा। और यहाँ पर मैं एक चम्मच नमक डाल देती हूँ और थोड़ा सा हल्दी डालेंगे क्योंकि हल्दी हमने मसाले में डाला हुआ है इसलिए। अब जो इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, एकदम आधा चम्मच, क्योंकि मैंने जो मसाला बनाया था वो थोड़ा सा बच गया था तो मैं इसमें डाल दूँगी क्योंकि इसमें सारे मसाले डले हुए हैं।
तो इसमें मैं इसको डाल देती हूँ। अब देखो मैं इसको सबको अच्छे से मिला लेती हूँ। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको पहले मिलाऊँगी क्योंकि बेसन भी है इसमें। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका रस बना लेंगे ताकि इसकी अच्छे सी ग्रेवी बन सके। अब यहाँ पर मैं एक कप और पानी डाली, ये देखिए। अब इसे मैं सबको मिला लेती हूँ। उसके बाद हम इसमें एक कप और डालें, मतलब तीन कप डाल चुके हैं हम इसमें पानी। अब यहाँ पर मैं दो चम्मच दही डालूँगी, इससे इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। ज़्यादा दही नहीं डालना है क्योंकि ये खट्टी हो जाएगी नहीं तो, इसलिए दो चम्मच एकदम परफेक्ट है। अब इसमें मैं कसूरी मेथी डाल दूँगी थोड़ा सा, और इसे थोड़ा सा हम उबाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें बैंगन को डाल देंगे। ये देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी बनी है ये। आप देखने से ही आपको लग रहा होगा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी है खाने में भी। ये देखिए अब हम सबको अच्छे से रस में हम मिला लेंगे बैंगन को। देखिए थोड़ा देर हम इसे ऐसे ही उबाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे थोड़ा सा, और इसमें हम पीसी हुई धनिया डाल देंगे और सबको अच्छे से मिला देंगे। फिर लास्ट में हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे और ये बन गई हमारी स्वादिष्ट मसालेदार भरवा बैंगन। आप इस टाइप से बना के देखेंगे ना तो आप हमेशा इसी टाइप से बनाना चाहेंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो please like, share and subscribe my channel. Thank you so much everyone for watching my video. तो मिलते हैं हम अपनी एक नई रेसिपी में, और अपना ख्याल रखिए और नई नई रेसिपी बनाते रहिए। तो देखिए यहाँ पर आप इसे रोटी, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये सब्ज़ी सब में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैं इसे रोटी और सब्ज़ी को निकाल लूँगी। ये देखिए बैंगन में थोड़ा सा रस मिक्स करके खाने का अलग ही स्वाद होता है, तो आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा।